नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का poshan tracker App की एक नई अपडेट में। मैं रितेश शर्मा। तो जैसा कि आप लोगों के poshan tracker App में एक बार फिर से एक नया अपडेट आ चुका है, जो कि यहाँ पे 14.8 का ये न्यू अपडेट आया हुआ है। इस अपडेट में आपको तीन नए महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। तीन अपडेट क्या-क्या आए हैं इसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो इसको जानने के लिए आइए यहाँ पे जो प्ले स्टोर है उसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिख के सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको ऑफिशियल ऐप आ जाएगा पोषण ट्रैकर का। यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं व्हाट्स न्यू में ये जो अपडेट है वो 2 अगस्त 2022 यानी कि कल रात को ये अपडेट आया है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे 1, 2 और 3, तीन अपडेट आए हैं। तीनों अपडेट के बारे में हम लोग बारी-बारी से जानेंगे। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। जो भी आंगनबाड़ी सेविकाएं नई आई हैं उन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। देखिए, सबसे पहला जो अपडेट आया है यहाँ पे इम्प्रूव user interface, यानी कि poshan tracker App में जो user interface है उसको इम्प्रूव किया गया है, उसमें बदलाव किया गया है। दूसरा अपडेट है AWH mobile number updation allowed, यानी कि जो आंगनबाड़ी सहायिका है उनका मोबाइल नंबर अपडेट करने के लिए अनुमति मिल गई है कि उनका मोबाइल नंबर अपडेट करना काफ़ी ज़रूरी है। तीसरा नंबर है परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन, यानी कि आप लोगों का जो poshan tracker App है वो किस प्रकार से परफॉर्मेंस कर रहा था आप लोग को पता ही है। जो एंट्री करते थे या कुछ भी रजिस्ट्रेशन करते थे तो वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी, तो उसको ऑप्टिमाइजेशन किया गया है, यानी कि उसको अब अनुकूल कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग एरो पे क्लिक करेंगे। एरो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसका वर्जन चेक करेंगे। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं इसका वर्जन कोई नहीं दिखा रहा है, यहाँ पे कुछ भी वर्जन का नाम नहीं दिखा रहा है कि ये कौन सा अपडेट है, लेकिन ये जो अपडेट है वो 14.8 का ही अपडेट है। मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन करते हैं, वहाँ पे आपको 14.8 का जो वर्जन है वो देखने को मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पे अपडेट वाले पे टच करके इसको अपडेट कर लेना है। यहाँ पे ये ऐप अपडेट होके आ चुका है। चलिए इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो जैसे ही आप लोग poshan tracker App को अपडेट करके ओपन करेंगे तो आपका होम पेज कुछ इस प्रकार से खुलेगा जो पहले ओपन हो रहा था। यहाँ पे आपको कुछ भी बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। तो बहुत सारी आंगनबाड़ी बहनें जो हैं, जैसा कि हमने पिछले अपडेट के बारे में जानकारी दिया था, जिसमें कि आंगनवाड़ी हेल्पर का जो प्रोफाइल अपडेट करने का ऑप्शन आया था, तो लगभग बहुत सारी आंगनबाड़ी बहनों का कमेंट आया था, जो मिनी कार्यकर्ता हैं या फिर जिनके पास आंगनबाड़ी सहायिका नहीं है, वो हमें कमेंट कर रही थी कि जो आंगनबाड़ी सहायिका का प्रोफाइल अपडेट करने का ऑप्शन आया है उसमें कैसे उनका प्रोफाइल अपडेट किया जाए, जबकि उनके पास सहायिका नहीं है, तो कैसे उनका प्रोफाइल अपडेट किया जाए। तो इसके बारे में भी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे, तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं पहले अपडेट की ओर। जो पहला अपडेट आया है इम्प्रूव्ड user interface, उस अपडेट को जानने के लिए आपको कहाँ पे आना है, यहाँ पे जो आप लोग थ्री डॉट का आइकॉन देख रहे थे, तो इसमें भी आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा बदलाव किया गया है। यहाँ पे चार बिंदु करके यहाँ पे ऑप्शन को इसमें बदलाव किया गया है। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ही आपको टच करना है थ्री डॉट वाले आइकॉन पे। तो जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि जो नया interface है आंगनबाड़ी सेविका का, वो कुछ इस प्रकार से ओपन होगा। पहले कुछ अलग प्रकार से ओपन हो रहा था, यहाँ पे एक बॉक्स करके आ रहा था, जैसा कि आप लोग इमेज में देख सकते हैं। उसको चेंज करके यहाँ पे इस नए interface को यहाँ पे अपडेट किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं एक गोल घेरा दिया गया है, जिसमें कि आंगनबाड़ी सेविका का जो नाम है उसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है। तो यहाँ पे जो भी आंगनबाड़ी सेविका है उनका यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में उनका नाम देखने को मिलेगा। उसके जस्ट नीचे ही यहाँ पे उनका मोबाइल नंबर को भी अपडेट कर दिया गया है, तो यहाँ पे आप लोग अपना मोबाइल नंबर भी देख सकते हैं। उसके जस्ट नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन जोड़ा गया है व्यू प्रोफाइल का, तो आपको यहाँ पे आंगनबाड़ी सेविका का प्रोफाइल अपडेट का ऑप्शन कहीं पे भी नहीं मिलेगा। तो आपको यहीं से आंगनबाड़ी सेविका का जो प्रोफाइल अपडेट है वो आप लोग यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करके आपको दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आंगनबाड़ी सेविका का प्रोफाइल अपडेट खुल के आ जाएगा। यहाँ पे जो जो भी आंगनबाड़ी सेविका प्रोफाइल अपडेट कर लिए होंगे उन सभी का यहाँ पे आधार नंबर, नाम, mobile number, date of birth, email ID, सारा कुछ यहाँ पे डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा। आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे एम पिन दोबारा सेट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन को यहीं पे दे दिया गया है। और यहाँ पे आप लोग नीचे आके देखेंगे तो यहाँ पे जो लॉग आउट का ऑप्शन है वो उसको नीचे कर दिया गया है। उसके बाद चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं जो दूसरा अपडेट है, यानी कि awh profile update, वो ऑप्शन यहाँ पे आपको नीचे से सेकंड नंबर ऑप्शन में देखने को मिलेगा। तो इस पे चलिए हम लोग क्लिक करके देख लेते हैं कि इसमें क्या चेंजिंग किया गया है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि ये जो आंगनबाड़ी सहायिका का मोबाइल नंबर है इसको यहाँ पे पहले नहीं अपडेट किया गया था, लेकिन इस अपडेट में यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि इस सहायिका का जो मोबाइल नंबर है यहाँ पे विभाग की ओर से ही इसको अपडेट करके भेज दिया गया है। यानी कि ये जो सहायिका है इनका अगर मोबाइल नंबर ऑफिस में जमा की होंगी तो वो मोबाइल नंबर अपडेट करके यहाँ पे भेज दिया गया है।
और अगर मान लीजिए कि ये जो सहायिका है इनका मोबाइल नंबर आपको चेंज करना है तो आप लोग यहाँ से इसको इस पर क्लिक करके आप लोग चेंज कर सकते हैं। लेकिन जो मोबाइल नंबर आप लोग चेंज कीजिएगा तो उस मोबाइल नंबर को अपने ऑफिस में जमा ज़रूर करा दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं जिन आंगनबाड़ी सेविका के पास सहायिका नहीं है या फिर जो मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं वो यहाँ पे इस प्रोफाइल अपडेट को कैसे अपडेट करेंगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये जो poshan tracker App का प्रोफाइल अपडेट वाला ऑप्शन है वो हर आंगनबाड़ी सेविका के poshan tracker App में है, चाहे वो मिनी आंगनबाड़ी हो या फिर वो आ, बड़े आंगनबाड़ी हो, सभी के poshan tracker App में ये प्रोफाइल अपडेट का ऑप्शन दिखा रहा है। तो देखिए जो आंगनबाड़ी सेविका के पास अभी सहायिका नहीं है वो फ़िलहाल क्या करेंगी, और जिनको पॉपअप मैसेज इस प्रकार से बार-बार खुल के आता हो कि सहायिका का प्रोफाइल अपडेट कीजिए, प्रोफाइल अपडेट कीजिए, जब भी आप लोग poshan tracker App को ओपन करते होंगे तो यहाँ पे अपडेट करके एक मैसेज दिखाता होगा। तो उस मैसेज को हटाने के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, जब तक सहायिका का कोई वैकेंसी नहीं होता है तो आप लोग यहाँ पे जो नेम की कैटेगरी है यानी नाम का जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे किसी एक नाम को यहाँ पे आपको लिख देना है। कोई भी नाम यहाँ पे आप लोग लिख दीजिएगा और यहाँ पे आके जो सबमिट का ऑप्शन है यहाँ पे आप लोग सबमिट कर दीजिएगा। तो ऐसा करने से क्या होगा कि जो पॉपअप मैसेज आप लोग देख रहे होंगे वो पॉपअप मैसेज आना आपके poshan tracker App में बंद हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग तब तक के लिए कर सकते हैं जब तक आंगनबाड़ी सहायिका का कोई नया ऑप्शन नहीं आ जाता है या फिर कोई इसमें poshan tracker App में बदलाव नहीं हो जाता है, तब तक आप लोग ये काम कर सकते हैं। और जैसे कि जो मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं उनके पास तो सहायिका होती नहीं है, तो विभाग को भी ये सोचना चाहिए कि जिनके पास सहायिका नहीं है उनको ये ऑप्शन देने की क्या ज़रूरत है। इस ऑप्शन को मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के poshan tracker App से हटा देना ही बेटर रहेगा। तो इस प्रकार के अगर कोई भी बदलाव होते हैं poshan tracker App में तो हम इसके बारे में भी आपको जानकारी ज़रूर देंगे। तब तक के लिए आप लोग कुछ नहीं कीजिए, फ़िलहाल वेट कीजिए किसी अपडेट के आने का। अगर कोई अपडेट आता है तो इसके बारे में भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं poshan tracker App की तीसरी अपडेट की ओर। तीसरी अपडेट यहाँ पे हम लोग जानेंगे जो ये बच्चों की कैटेगरी है, जैसे कि थ्री ईयर से लेके सिक्स ईयर वाले बच्चों की जो कैटेगरी है, यहाँ पे आपको एक नया बदलाव देखने को मिलेगा। चलिए वो बदलाव क्या है हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ पे जो थ्री डॉट का आइकॉन आप लोग देख रहे हैं, इस, इस पे आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे विकास की growt monitoring वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक नया चीज़ देखने को मिलेगा। जैसे कि आप लोग poshan tracker App में किसी बच्चे का हाइट और वेट यानी growt monitoring करते हैं तो आपको ये पता नहीं चल पा रहा था कि हमने उस बच्चे का हाइट और वेट कितने दिनों पहले डाला था, कब डाला था, कितना डाला था, इसकी जानकारी हमें नहीं होती थी। लेकिन आप लोगों को यहाँ पे एक नया चीज़ देखने को मिलेगा, प्रीवियस रीडिंग, यानी कि हमने इस बच्चे का जो प्रीवियस पिछले वाला जो हाइट वेट डाला है वो 11 जुलाई को डाला है। तो ये काफ़ी अच्छी अपडेट है। यहाँ पे अब हम लोग को पता चल सकता है कि हमने पिछला अपडेट जो किया है इस बच्चे की कैटेगरी में, जो growt monitoring वाली कैटेगरी है, तो उसमें कितना हमने हाइट वेट डाला था, क्या डाला था, सभी इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको जो नया वाला growt monitoring करना है, यानी कि जिस दिन आप लोग growt monitoring करेंगे उसका डेट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी अपडेट है और आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि तीनों अपडेट में से आपको कौन सा अच्छा अपडेट लगा। पहला अपडेट, दूसरा अपडेट, तीसरा अपडेट, जो भी अपडेट आप लोगों को अच्छी लगी हो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और poshan tracker App से रिगार्डिंग कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को आप लोग लाइक करके आइएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।